हेलो दोस्तों स्वागत है आपका माय फार्मा टिप्स यूटूब चैनल पर आज हम स्वीडियो में आर्जोल DSR कैप्सुल के बारे में पुरिजन कर लिना आले आर्जोल DSR कैप्सुल का मुक्त दो पोयोग एसलिटी की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है आईए इस कैप्सुल के बारे में और अधी कुछ दर्श जानते एक कैप्सुल कैसे काम करती है का इस्तवान होती है इस कैप्सुल के क्या बेनिफिट है क्या साइड इफेक्ट है इस कैप्सुल से जुड़े सभी सालों के जाप आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वी जरुत होती है यह डॉक्टर के परची पर मिलने वाली कैप्सुल है बात करते हैं इसमें मौझूद कंटेन के बारे में आर्जोल डीयसर कैप्सुल में रैवेप्रोजॉल, सोडियम, IP, BCMG, इसमें मौझूद डॉम्पेरोडाने प्रोकाइनेट है जो पेट और आतों की गतिविदों को बढ़ाने के लिए पाचनतमत्र के उपरी हिस्से पर काम करता है जिससे खाना बहुत असानी से पेट से आगे की प्रक्रिया के लिए चला जाता है रैवेप्रोजॉल एक प्रोट करता है जो पीट के अलसर होने के समस्या दूर करने के लिए जिसे हम प्रियुतिक cáiेट एक दरह का घाव है जो कि पेट के भीत्री हिस्से की परत में, बोजन नली में और छोटी आत में विकसित होता है एप्टिक अलसर में पेट में दर्ध होता है और यह दर्ध नाभी से लेकर चाती तक महसुस होता है इस समसा कुदूर करने के लिए डॉक्टर इस कैपसुल का इस्तमाल करते है इसे मितली, उल्टियानी की समसा दूर करने के लिए भी डॉक्टर उज़ करते है इस कैपसुल का उपयोग GERD जिसे हम गैस्ट्रो एसो फेगल रिफ्लेक्स डिसिस कहते है इस समस्या को दूर करने के लिए भी डॉक्टर स्कैप्सुल का यूज़ करते हैं गर्ड एक दिर्गकालिन पाचन समधित समस्या है गर्ड तब होता है जब पेक में उत्पन एसिट आपकी बोजन नली में वापस आ जाता है इस रिफलेक्स के परिणाम सोरुप आपकी बोजन नली की आंदरोनी सतर पर जलन होती है और गर्ड की समस्या हो जाती है इस समस्या को दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस कैप्सुल का उपयोग आईसिटी की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर रूच करते इस capsule का अन्य उज्जहने के लिए आप अपने doctor या pharmacy से संपर्क कर सकते हैं. आपकी doctor उनके अनुभाँ है इस capsule का इечно-धמ׼ै का इस्तमाल अन्य समस्या कदूर कने के लिए भी उज्ज़ कर सकते हैं. बात करते हैं इस capsule के doses के बारे में आप अपनी समस्या बतागर इस capsule का dose अपने डॉक्टर या फार्मसिस से पूछ ले याद रहे कि दोस्तों इस capsule का dose आपके समस्या पर निर्दारित होता है इदि आपकी समस्या जादा हो तो इस capsule का dose भी जादा होंगा यदि आपकी समस्या कम हो, तो इस capsule का dose भी कम होगा, इसलिए आप अपने समस्या, अपने डॉक्टर को बता कर, इस capsule का dose उनसे निच्छित कर ले, इसे अपने मन से घर परना ले, वो एक स्वेक्ती अने एडल्ट ये capsule दिन में एक बार खाना खाने के आदे घंटी पहले ले सक सकते, side effect, इस capsule के इस्तमाल से होने वाले दुश्पनना, यदि आपको इस capsule में मौझूद कंटेंस एलर्जी है, तो आपको बताएगे कुछ side effect हो सकते, यदि आपको बताएगे कुछ side effect मैसे सोब, तो आप तुरंद अपने डॉक्टर से संपर्क करे, इस capsule के इस्तमाल से सिर्दर, चक्कर आना, कमजोरी, ये कुछ side effect हो सकते, प्रिक्वेशन, इस capsule के उस्तमाल से कोई side effect होता है, या फिर आपको इस capsule में मौझूद कंटेंस एलर्जी है, तो आप इस capsule का यूज न करे, अगर आप पहले से ही कोई अन्ने मेडिसीन, टैबलेट, कैप्सूल ले रह या फिर किड्नी से जुड़ कोई आनने समस्या है, तो उसकी सुचना भी अपनी डॉक्टर को आवश्य दे, गर बोती माई लाए, एक capsule उस करने से पहले, अपनी डॉक्टर की सला आवश्य ले, इस capsule के इस तमाल के पहले, या इस तमाल के बाद, एलकोल का प्रयोग न करे, इससे आपकी से दिबिगर सकती है, दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिले हो, तो वीडियो को लाइक करे, और माय फार्मा टिप्स यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करे, इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसेंदोस मिलत रहंगे, थैंकियो फार वोचिंग इस व